मुझे उम्मीद है कि अब आपको समझ आ गई है कि वर्नियर कैलिपर से रीडिंग कैसे नोट करते हैं। लेकिन परफेक्शन के लिए क्या ज़रूरी है? प्रैक्टिस। चलें एक एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं जिसमें वर्नियर कैलिपर के ज़रिए डायमीटर फाइंड करेंगे। देखिए इस डायग्राम को यहाँ स्क्रीन पर एक एग्जाम्पल के तौर पर। चलें अब वर्नियर कैलिपर के आउटर जॉज में रखे गए सिलेंडर के डायमीटर को फाइंड करते हैं, जैसा फिगर में नजर आ रहा है। हम शुरू करेंगे बंद करते हुए जॉज को वर्नियर कैलिपर के और मेन स्केल की रीडिंग लेंगे। मेन स्केल की रीडिंग है 0.0 सेंटीमीटर। अब हमें जीरो करेक्शन फाइंड करने के लिए जीरो एरर मालूम करना होगा। तो डिविजन्स का वो नंबर जो मेन स्केल से मिल रहा है है 7। हम मल्टीप्लाई करेंगे 7 को 0.01 सेंटीमीटर से, जो है लीस्ट काउंट इस वर्नियर कैलिपर का वर्नियर स्केल की रीडिंग मालूम करने के लिए, जो ऐसे होगी 7 मल्टीप्लाइड बाय 0.01 सेंटीमीटर और ये इक्वल होगा 0.07 सेंटीमीटर्स के। तो अब हम जानते हैं कि माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन सेंटीमीटर्स है जीरो करेक्शन इस वर्नियर कैलिपर की। आगे बढ़ते हैं। हमने इस सिलेंडर का डायमीटर मालूम किया मेन स्केल की रीडिंग को नोट करने से, जो है 2.2 सेंटीमीटर्स। अब आगे बढ़ते हैं वर्नियर स्केल रीडिंग पर। नंबर ऑफ डिविजन्स इस वर्नियर स्केल की जो मिल रही है मेन स्केल से वो है 6। रिपीट करते हुए उन स्टेप्स को जो पहले किए, हम मल्टीप्लाई करेंगे नंबर ऑफ डिवीजन को लीस्ट काउंट से जो है 6 मल्टीप्लाइड बाय 0.01 सेंटीमीटर और ये इक्वल है 0.06 सेंटीमीटर के। लिहाजा मालूम किया हुआ डायमीटर इस सिलेंडर का है 2.2 सेंटीमीटर्स प्लस 0.06 सेंटीमीटर्स और ये इक्वल होता है 2.26 सेंटीमीटर्स के। लेकिन आपको ये मालूम है कि दुरुस्त डायमीटर इस सिलेंडर का हमें सिलेंडर के मालूम किए गए डायमीटर को सब्सट्रैक्ट करके जीरो एरर करेक्शन मिलेगी, राइट? तो 2.26 सेंटीमीटर्स माइनस 0.07 सेंटीमीटर्स और ये इक्वल है 2.19 सेंटीमीटर्स के और ये सिलेंडर का दुरुस्त डायमीटर है। अब मैनुअल वर्नियर कैलिपर के अलावा डिजिटल वर्नियर कैलिपर भी दस्तयाब है। देखें, इसे यूज करना बहुत ज्यादा आसान है। लीस्ट काउंट इस डिजिटल वर्नियर कैलिपर का है 0.01 मिलीमीटर। इसका मतलब है ये मैनुअल वर्नियर कैलिपर के मुकाबले में ज्यादा दुरुस्त होगा और रीडिंग्स भी ज्यादा दुरुस्त होंगी। मेन और वर्नियर स्केल की हरकत के मुतालिक डिजिटल डिस्प्ले बहुत ज्यादा सेंसिटिव होता है। तो उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया। साथ रहिए मजीद सीखने के लिए।